Hello friends, welcome to Gargi classes. Rajasthan art and culture में आज हम बात करने वाले हैं Rajasthan की इम्पोर्टेंट पेंटिंग्स के बारे में। ये फर्स्ट वीडियो रहेगा जिसमें हम बात करेंगे कि पेंटिंग्स के पेंटिंग्स होती क्या है, Rajasthan की पेंटिंग्स को अलग-अलग नाम कौन-कौन से एक्सपर्ट्स ने दिए हुए हैं, या फिर Rajasthan में जो पेंटिंग की जो डिफरेंट स्कूल्स हैं उनके बारे में देखेंगे। और उनमें से एक इम्पोर्टेंट स्कूल को आज स्टार्ट कर देंगे जो कि मेवाड़ स्कूल या फिर हम उसको बोल सकते हैं Udaipur sub-style भी बोल सकते हैं उसको, राइट। तो उसके बारे में हम बात कर लेंगे। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो कि हर वीडियो से पहले आपको दी जाती है, Rajasthan geography, history and Rajasthan art and culture. आप कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो इंग्लिश मीडियम में, अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप परचेज कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है नीचे, और आप उसको ज्वाइन करके फिर वहाँ पर एक पिंड मैसेज है उसको फॉलो करके ईजीली अवेल कर सकते हो एक टोकन मनी पे करने के बाद में। और अगर आप Gargi Classes को कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो उसके लिए हमेशा हम आपके लिए तहे दिल से धन्यवाद कहते रहते हैं। और हाँ, एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा कि जिन लोगों ने अभी तक जितना भी कंट्रीब्यूशन दिया है उन सभी को बहुत बहुत thank you, क्योंकि उन लोगों की वजह से हम लगातार कहीं ना कहीं मोटिवेटेड फील करते हैं कि वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, नोट्स परचेज कर रहे हैं, तो हमें एक मोटिवेशन मिलता रहता है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आगे। तो आर्ट पेंटिंग्स एंड पेंटर्स की अगर बात करें Rajasthan की, तो देखो पेंटिंग्स जो है वो कोई अभी की तो है नहीं। हमने जब एंशंट हिस्ट्री ये पढ़ी थी Rajasthan में भी हमने देखा था कि किस तरीके से पैलियोलिथिक एज के टाइम पे जो स्टोन एज हुआ करती थी, उस टाइम पे जो भीमबेटका की जो गुफाएं हैं वहाँ पर कितनी ज़्यादा पेंटिंग्स मिली थी। तो बेसिकली आप देखते हो पेंटिंग जो है वो ह्यूमन बीइंग के लिए हमेशा से एक ऐसी इम्पोर्टेंट आर्ट रही है जो कि ह्यूमन बीइंग ने इसलिए अडॉप्ट की जिससे कि वो अपनी क्रूड या फिर एब्स्ट्रैक्ट फीलिंग्स को मैनिफेस्ट कर सके, एक्सप्रेस कर सके, आगे के लिए उनको उन मेमोरीज को सेव कर सके। ठीक है, तो उसी चीज़ को अगर हम देखें तो Rajasthan में भी पेंटिंग्स को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिली हुई है और उस पर्टिकुलर थीम को जो Rajasthan में प्रेवलेंट रही उस थीम की वजह से ही इन पेंटिंग्स को क्या बोल दिया गया, राजपूती पेंटिंग्स, या फिर आप देखोगे कि इन पेंटिंग्स को क्या बोल दिया गया, राजस्थानी स्टाइल ऑफ पेंटिंग। सबसे पहले श्री आनंद कुमार स्वामी जी, ठीक है, उन्होंने सबसे पहले हाईलाइट किया कि Rajasthan में जो पेंटिंग होती है ना उसका कैरेक्टर क्या है, क्या उसमें बेसिक थीम निकल के आती है, इसलिए उन्होंने उसको नाम क्या दे दिया अपनी बुक में, राजस्थानी पेंटिंग, और बुक का नाम क्या था, राजस्थान सॉरी राजपूत पेंटिंग। ठीक है, तो इस हिसाब से आप देख सकते हो सबसे पहले इसके बारे में जिक्र किसने किया, श्री आनंद कुमार स्वामी जी ने। इसके अलावा अगर हम देखें तो बेस्ली, बेस्ली ग्रे एक और एक्सपर्ट थे, ठीक है, उन्होंने भी अपनी तरफ से ये जो नाम था ना राजपूत पेंटिंग, इस नाम को सपोर्ट किया। पर्टिकुलरली Rajasthan में जो पेंटिंग की स्टाइल रही, जिसको राजस्थानी आर्ट पेंटिंग भी कह सकते हैं हम, उसको नाम देने की कोशिश की इन्होंने भी राजपूत पेंटिंग। आप देखोगे ओरिजिन अगर हम देखें राजस्थानी पेंटिंग का, तो वो अपभ्रंश स्टाइल, पर्टिकुलरली मेवाड़ वाली स्टाइल से ओरिजिनेट मानी जाती है। अपभ्रंश स्टाइल का मतलब, जैसे हमने लिटरेचर में देखा था कि पहले जितनी भी कोर लैंग्वेजेस चलती थी उनका थोड़ा सा बिगड़ा हुआ रूप, या फिर हम कह सकते हैं कि लोकल जो आप कह सकते हो थीम का असर आना कुछ कोर वैल्यूज़ पर, उसके बेसिस पे जो स्टाइल बनती है ना उसको अपभ्रंश बोला जाता है, राइट। तो उस स्टाइल को कहीं ना कहीं बेसिक ओरिजिन माना जाता है राजस्थानी जो पेंटिंग का स्टाइल है, जिसका मेन ओरिजिन सेंटर हम बोल सकते हैं मेवाड़ से। और अगर बिगिनिंग देखें या मेजर डेवलपमेंट की बात की जाए, है ना, अगर बिगिनिंग देखें, मेन बिगिनिंग, ऐसे तो प्रीवियसली भी बहुत सारी पेंटिंग्स हुई हैं, बट मेन जो बिगिनिंग या थीम जो एक कहता ना कि एकदम चरम पे कब पहुंची, जेनिथ पे कब पहुंची पेंटिंग वाली पॉइंट, तो वो थी फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी, जब अपने आप में ये शुरुआत हो गई थी, ठीक है। और आप देखोगे जैसलमेर में एक एंशिएंट स्टोर है, बहुत पुराना एक स्टोर है, वहाँ पर इन पेंटिंग से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट दो बुक्स पड़ी हुई हैं और उन बुक्स का इतना इंपॉर्टेंस है कि उनको इंडियन आर्ट का लाइट हाउस भी बोला जाता है। तो आप देख सकते हो बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोनों बुक्स। एक का नाम है, आप देखोगे अग्निर्युक्त, आग्निर्युक्त वृत्ति, आग्निर्युक्त वृत्ति, और दूसरी है दास वैकालिक सूत्र चूर्णी, दास वैकालिक सूत्र चूर्णी। एक है आग निर्युक्ति वृत्ति, आग निर्युक्ति वृत्ति है वो 1117 विक्रम संवत की है, जबकि दास वैकालिक श्रुति सूत्र चूर्णी ये 1160 विक्रम संवत की है। तो इस तरीके से ये दोनों बुक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखना और लोकेशन का भी ज़रूर याद रखना कि ये जैसलमेर में लोकेटेड है। ओके, चलते हैं आगे। इन बुक्स के अलावा अगर हम देखें, हरिभद्र सूरी की एक बुक है जिसका नाम है समरा इच, समरा इच कथा, और उद्यतन सूरी की है कुवलय माला। इनमें भी आप देखोगे कि किस तरीके से पेंटिंग हो सकती है, पेंटिंग में क्या इंपॉर्टेंस माइनर चीज़ें होती हैं जिन पर हमें ध्यान देना चाहिए, तब जाके पेंटिंग अच्छे से ड्रॉ हो पाएगी। तो आप देखोगे पेंटिंग में जो लाइनिंग होती है, डिज़ाइनिंग होती है, कलर कॉम्बिनेशन जो पिक किया जाता है, उनकी डिटेल इन दोनों बुक्स में मिलती है। हरिभद्र सूरी की समरा इच्छ कथा और उद्यतन सूरी की कुवलयमाला। तो ये जो राइटर हैं वो और ये दोनों जो टेक्स्ट हैं जिनमें डिटेल मिलती है पेंटिंग से रिलेटेड, ये हमें ध्यान रखना है। इनमें माइन्यूट डिटेल्स अवेलेबल है जिससे कि पेंटिंग अच्छे से की जा सके। आप देखोगे राजस्थानी स्टाइल जो है पेंटिंग की वो अजंता की स्टाइल से बहुत हद तक मैच करती है, या फिर आप कह सकते हो सिमिलर है। स्टाइल में देखोगे, जो कलर कोड यूज़ होता है वो देखोगे, या फिर जो कह सकते हो जो फीचर्स हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो मैच होती हुई दिखाई देंगी। अजंता स्टाइल महाराष्ट्र की अजंता केव्स में है ये, ओके, और ये बुद्धिस्ट साइट है। ये हम ऑलरेडी बहुत बार देख चुके हैं, जिसमें हमने देखा था जैसे कि अजंता केव्स के बारे में अगर आपने ये पढ़ा हो एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में, जब हम आर्ट एंड कल्चर पढ़ते हैं वहाँ पे, तो अजंता केव्स की पेंटिंग्स के बारे में बात आती है, तो वहाँ पे यही चीज़ बताई जाती है कि बुद्धिज़्म थीम पे बेस्ड है वहाँ पे। अगर हम अब आगे चलें कि इम्पोर्टेंट स्कूल्स कौन-कौन सी हैं राजस्थान में पेंटिंग के लिए, तो सबसे इम्पोर्टेंट है नंबर वन मेवाड़ स्कूल, और इसकी सब स्कूल्स भी हैं या फिर सब स्टाइल भी बोला जा सकता है, जैसे कि नाथद्वारा, देवगढ़, उदयपुर, बागोर, सावर, बेंगू और केलवा। ये कुछ इंपॉर्टेंट सब स्टाइल्स हैं, तो ये नाम आप ज़रूर याद रखना। पूछा जा सकता है कि मेवाड़ स्कूल की सब स्टाइल्स कौन-कौन सी हैं, या फिर इनमें से कौन सी पर्टिकुलर, अ, स्टाइल है जो कि मेवाड़ स्कूल से बिलोंग ना करे, तो ऑप्शन में कुछ घुमा फिरा के पूछे तो ये देखना ज़रूरी है। इसके अलावा मारवाड़ स्कूल की बात करें तो मारवाड़ स्कूल में आप देखोगे बीकानेर आ गया, जोधपुर, अजमेर, किशनगढ़, नागौर, सिरोही, जैसलमेर। इसी के अलावा आप देखोगे गनराय, अ, गनेराव और जूनिया। गनेराव और जूनिया, ये थोड़े अलग-अलग नाम है ना, स्पेसिफिक है ना, गानेराव, गणेराव या फिर गानेराव, ये जो नाम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस तरीके के नाम कई बार घुमा फिरा के पूछ लेती है you, आ, R, RPSC या फिर कोई भी एग्जाम अगर राजस्थान में होती है तो। इसके अलावा हाड़ौती स्कूल में तीनों हाड़ौती वाले, बारह को छोड़ दो बाकी तीनों जिले, कोटा, बूंदी, झालावाड़। ऐसे ही ढूंढाड़, ढूंढाड़ वाले में आप देखोगे आमेर सबसे प्रेवलेंट, फिर शेखावाटी वाला रीजन आ गया, फिर उनियारा आ गया, फिर शाहपुरा वाला रीजन आ गया, फिर जयपुर, अलवर और फिर बाद में बच गया ईसरदा। ऐसे करके ये इंपॉर्टेंट या फिर हम कह सकते हैं प्रोमिनेंट स्कूल्स हैं जो कि राजस्थान में आप कह सकते हो पेंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हमें स्टडी करनी है। आगे चलते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मेवाड़ स्कूल या फिर इसमें जो मेन सब स्टाइल है वो है उदयपुर स्टाइल। देखो राजस्थानी पेंटिंग्स की अगर बात करें ना तो मेवाड़ स्टाइल से ही ओरिजिन माना जाता है, ये हमने ऑलरेडी देखा, ठीक है। और इस स्टाइल की सबसे द ओल्डेस्ट पेंटिंग अगर देखें मेवाड़ स्टाइल की तो वो है Shraavak Pratikarmansutra Churni. ये 1260 के टाइम पे ही पेंटिंग ड्रॉ कर दी गई थी। आप देखोगे ये पेंटिंग के साथ साथ में अपने आप में एक बहुत बड़ी वॉल्यूम है जिसमें टेक्स्ट और पेंटिंग दोनों का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। तो this is the oldest painting of Mewar style, number one. Number two, this was produced during Maharawal Tej Singh reign. जब महारावल तेज सिंह का राज चल रहा था उस टाइम पर ये बनाई गई थी ये पेंटिंग, या फिर कह सकते हो ये पर्टिकुलर वॉल्यूम उस टाइम पे कंपोज हुआ था, ठीक है। यहाँ पर इस पर्टिकुलर वॉल्यूम में आप देखोगे मिनिएचर, जो एक तरीके से छोटी-छोटी फोटोज होती है ना, उनके बारे में भी मेवाड़ स्टाइल की डिटेल्स मिलती हैं इस वॉल्यूम में। तो ये आप ज़रूर याद रखना, RAS मेंस में भी पूछा जा सकता है, टू नम टू मार्क क्वेश्चन में, या फिर आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है। The oldest painting of Mewar painting school या पेंटिंग पेंटिंग स्टाइल। ओके, महाराणा कुंभा, हमने हिस्ट्री में ऑलरेडी कुंभा के बारे में देखा कि कितने ज़्यादा ये मल्टी टैलेंटेड, मल्टीटास्किंग इंडिविजुअल या पर्सनैलिटी थी ये, और इन्होंने आर्ट, कल्चर, म्यूज़िक हर एक सेक्टर में अपनी तरफ से बहुत कुछ एक्सपेंड किया था। तो आप कह सकते हो कि जो डेवलपमेंट हुआ ना, इनिशियल डेवलपमेंट, वो महाराणा कुंभा के टाइम पर हुआ था। ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है। इसके अलावा जब आप देखोगे महाराणा प्रताप की डेथ हो गई थी, उसके बाद में महाराणा प्रताप के बेटे अमर सिंह ने ट्रीटी कर ली थी, मेवाड़ मुगल ट्रीटी हुई थी, हमने देखा था, कुछ पाँच छः पॉइंट्स थे उनमें से। तो आप देखोगे तो उस टाइम पे थोड़ा-थोड़ा इन्फ्लुएंस मुगल्स का आना शुरू हो चुका था। उधर जहांगीर था जिसने मुगल्स की तरफ से ट्रीटी साइन की, इधर अमर सिंह था जहाँ पर ट्रीटी साइन हुई थी। तो ऐसे करके आप देखोगे तो जहांगीर जो था ना, वो बड़ा मतलब आर्ट लवर था, वो पेंटिंग बहुत ज़्यादा पसंद किया करता था, ठीक है। गोल्डन टाइम बोला जाता है मुगल पेंटिंग्स के लिए जहांगीर के पीरियड को। तो सिमिलरली महाराणा अमर सिंह फर्स्ट का जो पीरियड था उस टाइम पे मेवाड़ पेंटिंग में गजब का डेवलपमेंट देखा गया था। ये डेवलपमेंट पीरियड देख बोला जाता है, विकास करने वाला काल। इस पीरियड के टाइम पे दो इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स, एक का नाम है रागमाला, एक का नाम है बारहमासा, ठीक है। रागमाला भी अमर सिंह फर्स्ट के टाइम पे ही हुई थी पेंट, ये बड़ौदा के म्यूजियम में है अभी। ऐसे ही बारहमासा ये भी एक और पेंटिंग है जो कि उदयपुर की सरस्वती भवन लाइब्रेरी में अभी मौजूद है। तो आप देखोगे कि कितना ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट सिग्निफिकेंट चीज़ें हैं जो अभी भी हमारे सामने हम देख सकते हैं प्रेजेंट है। इसके अलावा आगे चलें अगर हम तो महाराणा जगत सिंह जब आते हैं, अमर सिंह के बाद में महाराणा जगत सिंह फर्स्ट जब किंग बनते हैं तो उनके टाइम पे उनका रेन क्या रहा, 1628 टू 1652।
इस पीरियड को golden period of Mewar painting style बोला जाता है। ये ध्यान रखें, गोल्डन पीरियड महाराणा जगत सिंह के टाइम पे आया था और इस टाइम पे मुगल इफेक्ट जो था बहुत ही आप कह सकते हो ज़्यादा डोमिनेंस क्रिएट करने लग गया था, या मुगल इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा आने लग गया था महाराणा जगत सिंह के टाइम पे। ओके, अब अगर आगे हम चले तो इनके टाइम पे जो इम्पोर्टेंट टेक्स्ट लिखे गए, कॉम्पोजिशंस हुई पेंटिंग को लेकर के, उनमें फर्स्ट थी रागमाला 1628, रसिक प्रिया 1628-30, रामायण 1649 के टाइम पे। ठीक है, तो ये तीन इंपॉर्टेंट है बुक्स का एक तरीके से आप देख सकते हो पेंटिंग की फॉर्म में कॉम्पोजिशन होना शुरू हुआ या फिर कंप्लीट हुआ, आप कह सकते हो महाराणा जगत सिंह फर्स्ट के टाइम पे, जो कि पीरियड कंसिडर किया जाता है golden period of Mewar school of painting. ठीक है, इस इन्हीं के टाइम पे श्रीमद् भगवत पुराण, जिसको शहाबुद्दीन बहुत ही प्रोमिनेंट पेंटर रहे इस इस टाइम के, उन्होंने पेंटिंग की थी, ड्रॉ किया था रामायण, इस श्रीमद् भगवत पुराण को एक पेंटिंग के तौर पे, एक चित्र के तौर पे, राइट। इसके अलावा रामायण को ड्रॉ किया था मनोहर ने। तो यहाँ से हमें ये तो पता पड़ गया कि शहाबुद्दीन और मनोहर ये दो पेंटर्स कौन से स्टाइल से एसोसिएटेड हैं, मेवाड़ स्टाइल से या मेवाड़ स्कूल से। आगे चलते हैं। इसके अलावा जगत सिंह फर्स्ट के टाइम पे एक कारखाना या आप कह सकते हो वर्कशॉप भी स्टैब्लिश कर दी गई थी, जिसको बोला गया चितेरों की ओवरी या फिर तस्वीरों रा कारखानों, तस्वीरारो कारखानों, है ना, तस्वीरारो कारखानों मतलब तस्वीरों का कारखाना, राइट। या फिर इसको नाम दिया गया था चित्तेरों की ovary, that means workshop of painting या पेंटिंग वर्कशॉप भी हम इसको बोल सकते हैं, during the period of Jagat Singh first. इसके अलावा आप देखोगे पार्श्वनाथ चरित, जो कि एक बुक, इंपॉर्टेंट बुक जिसका नाम है सुपासनाचर्यम, सुपासनाचर्यम, ये भी एक इंपॉर्टेंट फेमस वॉल्यूम है जो कि मेवाड़ स्कूल से एसोसिएटेड है। और इस बुक में ये जो कॉम्पोजिशन थी, ये जो क्रिएशन थी, ये पेंट हुई थी 1422 से 23 के बीच में। तो ये आप ज़रूर याद रखना कि सुपासनाचर्यम ये किस स्कूल से एसोसिएटेड है, ज़रूर ध्यान रखें। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट पेंटिंग है, वो है कल्पसूत्रा, वो 1526 एडी के टाइम पे हुई थी। 1526 एडी आपको थोड़ा याद आ रहा होगा, महाराणा सांगा 1527 में खानवा का तो बैटल होता ही है ना, ठीक है। आगे चलते हैं, देखो फिर बात आ जाती है महाराणा Raj Singh की, जिनका रीन रहा 1652 टू 1680 के टाइम पे। इनके टाइम पे आप देखोगे कादम्बरी हो गई, पंचतंत्रा हो गई, मालती माधव हो गए, इनकी स्टोरीज पे बेस्ड पेंटिंग का प्रोडक्शन हुआ था। ये भी आप कह सकते हो कि Raj Singh ने कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया होगा। इसके अलावा बिहारी सतसई, पृथ्वीराज पृथ्वीराज रासो, दुर्गा सप्तशती और भक्त रत्नावली, ये भी इंपॉर्टेंट स्टोरीज थी जिनको एक आप कह सकते हो कह सकते हो पेंटिंग या डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करने की कोशिश की गई थी। जहां पर आप देख सकते हो बहुत ही शानदार बड़े-बड़े कैनवासेस पे ये ड्रॉ किए गए थे, जो कि एक तरीके से इस स्टाइल की आर्टिस्टिक ग्रैंड्योर को शो करते हैं। आप कह सकते हो कि जो एक कलापूर्ण वैभव, जिसको इंग्लिश में हम बोलेंगे आर्टिस्टिक ग्रैंड्योर, वो शो करती है ये पेंटिंग्स, इन स्टोरीज पे बेस्ड जो पेंटिंग्स ड्रॉ की गई। इसके अलावा एक पेंटिंग और है, वो है कालिया दामन। अब देखोगे कालिया दामन जो है या, या कलिया दमना, ये भी है, ये संस्कृत वर्ड होगा कलिया दमना। तो ये जो वर्ड आप देखोगे ये आप एसोसिएट कर सकते हो कृष्ण की जो कालिया, जो एक नाग था, उससे यमुना जी में जो लड़ाई होती है उसके, उसकी स्टोरी को कहीं ना कहीं डिपिक्ट किया गया है। ठीक है, कलिया दमन जो कि पंचतंत्र पे बेस्ड ये एक स्टोरी है, जिसको ड्रॉ किया है इस कलिया दमन को किसने, नसीरुद्दीन ने। और ये काम हुआ था कम महाराणा संग्राम सिंह सेकंड के टाइम पे। ओके, इसके अलावा आप देखोगे इस स्टाइल के फेमस और प्रोमिनेंट जो पेंटर्स थे उनके नाम, तो मनोहर का हमने नाम देखा, नसीरुद्दीन का भी आ गया था, साहिबदीन भी आ गया, कृपाराम और जीवाराम, ये दो और नाम है, आप ऐड कर लो अपनी मेमोरी में कि ये दो और नाम थे जो कि मेवाड़ स्कूल स्टाइल से एसोसिएटेड थे। ओके, चलते हैं आगे। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है कि ये जो पर्टिकुलर स्टाइल है मेवाड़ स्टाइल, मेवाड़ स्कूल, इसकी फीचर क्या है, कैरेक्टरिस्टिक क्या है। देखो मैन एंड वुमेन जब उनको रिप्रेजेंट होते हुए देखते हो ना तो बहुत ही हेल्दी होते हैं, उनका फिजिक जो फिगर है वो बहुत ही ज़्यादा एक वेल मैनर में पेंट किया हुआ है, अट्रैक्टिव लगते हैं बहुत ज़्यादा। आप देखोगे पॉइंटेड नोज़, तीखी नाक, राउंडेड फेस, गोल चेहरे पे तीखी नाक, बड़ी बड़ी आंखें और छोटी सी गर्दन, ये चीज़ें कहीं ना कहीं शो करती हैं कि कितनी ब्यूटीफुल इनकारनेशन रही होगी इन पर्टिकुलर पेंटिंग्स की। अगर देखें, अगर कभी जाना हो तो हम ये देख सकते हैं।
जो मेल थे उनकी आप देखोगे उनकी एक अलग ही जो मेन जो छाप थी वो थी इम्पोजिंग मस्टेच, मतलब जो एक रोबदार मूछें, एक तरीके से यूं आप देखते हो ना आजकल कई रखते हैं यूं मूछें, ठीक है, घुमावदार मोड़दार मूछें। और दूसरी जो फीमेल्स का जो आप कह सकते हो फिगर्स होते हैं वो कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा डेकोरेटेड और बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हो एक बैलेंस्ड वे में फिगर दिया हुआ। इसमें आप देखोगे इस स्टाइल की पेंटिंग्स में नेचर को भी स्पेस मिला हुआ है। जब पेंटिंग्स को आप देखते हो नेचर का डिपिक्शन भी हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पर जो प्रोमिनेंट पेंटिंग्स हुई उनमें से आप देखोगे कुछ चीज़ें रिपीट होंगी, एक दो नई हैं। पंचतंत्रा, गीत गोविंद, रागमाला, रास मंजरी, रसिक प्रिया, महाभारत, रामायण, पृथ्वीराज रासो, और उसके अलावा पीछे जितनी भी पेंटिंग्स गई जो नाम छूट रहे हैं इस लिस्ट में वो और। तो ऐसे करके हमने देखा कि किस तरीके से मेवाड़ स्कूल में पेंटिंग्स और पर्टिकुलरली मेवाड़ स्कूल की सब स्टाइल कौन सी, उदयपुर, उसकी हमने बात की। इसके अलावा हम नाथ द्वारा सब स्टाइल, इसमें आप आगे देखेंगे देवगढ़ सब स्टाइल, शाहपुरा सब स्टाइल, ये और देखेंगे जो कि बहुत ही प्रोमिनेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर हम देखें Mewar Scool of Painting की बात की जाए। ठीक है, तो आई होप ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। तो आप प्रमोट कर सकते हो चैनल को, सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी thank you very much, continue देखते रहिए। और भी बहुत सारी प्लेलिस्ट्स हैं, प्लेलिस्ट सेक्शन में आप जाके देख सकते हो, इंग्लिश में अवेलेबल है बहुत कुछ मटीरियल Rajasthan का। Thank you very much.